तो दोस्तों मैं लोकल मार्केट से गुजर रहा था, वहां पर मैंने बहुत सारी स्मार्टफोन की दुकानें देखी। वहां पर लिखा था EMI पर फोन लें और लोगों की लाइन लगी हुई थी। बहुत सारे लोग आ रहे थे दुकानों में EMI पे यानी किश्तों पर मोबाइल खरीदने। आज मैं बात करने वाला हूं क्या किश्तों पर मोबाइल फोन खरीदना सही है या गलत, क्यों आपको लेना चाहिए, क्यों आपको नहीं लेना चाहिए। सबसे पहली बात, किश्तों पे कोई भी चीज़ खरीदना मतलब कि कर्ज इकट्ठा करना। कर्ज या जो डेप्ट होता है वो बिल्कुल अच्छी चीज़ नहीं होती। ये उन लोगों के लिए अच्छी हो सकती है जब वो दस रुपए का कर्ज लेके उस चीज़ से पचास रुपए बनाए, तब तो डेप्ट समझ में भी आता है। लेकिन ऐसी चीज़ के लिए डेप्ट लेना जो डेप्रिशिएट होती है, ये बहुत बड़ी गलती हो सकती है। डेप्रिशिएट होना मतलब बहुत सारे लोग समझ गए होंगे, लेकिन जो लोग नहीं समझे, वक्त के साथ जिसकी वैल्यू, जिसका मूल्य कम होता चला जाता है उसे डेप्रिसिएशन बोलते हैं। जब आप फोन खरीदते हो तो आपने जो दस हज़ार का फोन खरीदा है या एक लाख का फोन खरीदा है, उसकी वैल्यू हमेशा एक लाख नहीं रहती, वक्त के साथ वो कम हो जाती है, बहुत कम हो जाती है। इसीलिए जब आप कोई महंगा फ़ोन EMI पर खरीदते हैं तो खरीदते तो आप शायद पचास हज़ार का है, महंगे फ़ोन खरीदते हैं लोग, और क्यों आपको लेने नहीं चाहिए उसके ऊपर तो मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, हिट हो चुकी है, पूरी दुनिया जान चुकी है, अगर आपने नहीं देखी तो जाके देख लेना। तो पचास हज़ार और साठ हज़ार का जब आप फ़ोन EMI पर खरीदते हैं तो उसका वो वैल्यू बढ़ने नहीं वाली है, वो कम ही होने वाली है। आज पचास हज़ार का फ़ोन लोगे, वो कुछ दिनों बाद, कुछ सालों बाद दस हज़ार का भी नहीं रहेगा, तो ये तो लॉस है। और EMI पर आप जब भी कोई चीज़ खरीदते हो तो आपको उतना पैसा नहीं देना पड़ता, उसका इंटरेस्ट और वो सब आगे के देनी पड़ती हैं चीज़ें। जैसे अगर आप साठ हज़ार का फ़ोन खरीद रहे हो तो आप साठ हज़ार नहीं लौटा रहे हो, वो एक्चुअली सिक्सटी फाइव या सेवेंटी थाउजेंड तक आप लौटा रहे हो, क्योंकि उसमें किश्तें विश्तें और एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह ऐड हो जाते हैं। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है EMI पर फ़ोन खरीदना। बहुत सारे लोग बोलेंगे अरे हम लोग क्या करेंगे, EMI पे फ़ोन खरीद के गायब हो जाएंगे, हम लोग किश्त देंगे ही नहीं। ये लोग बहुत स्मार्ट होते हैं दोस्तों। जब आप EMI पर कोई भी फ़ोन खरीदने जाओगे तो वो जो हैंडसेट होता है ना, वो जो फाइनेंसर होता है, उस पर ऐसी कोड या ऐसी चीज़ लगा देता है कि आप अगर किश्त नहीं भरोगे अपनी फ़ोन की तो आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा, और वहां पर आप फ़ोन से ही किश्त भर सकते हो अपने यूपीआई से, ऑनलाइन बैंकिंग से, तभी वो अनलॉक होगा, तभी वो चलेगा। यानी उसमें एक रेस्ट्रिक्शन सेट होती है। EMI पर खरीदे गए फ़ोनों में ऐसे लॉक लगे होते हैं जो बड़ी मुश्किल से वो टूटते नहीं है। तो आप ये सोच रहे हो कि आप EMI पर फ़ोन खरीद के गायब हो जाओगे और आपको किश्तें चुकानी नहीं पड़ेंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि आपको वो फाइनेंसर बिल्कुल जीने नहीं देगा, आप उस फ़ोन को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर सकते और वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए ये भी ऑप्शन नहीं है कि आप उसे खरीद के गायब हो जाओ। जब भी आप कोई चीज़ खरीदते हो EMI पे तो आप अपनी ज़रूरत से ज़्यादा खर्च कर लेते हो, और बहुत सारे लोग credit कार्ड ट्रैप में इसीलिए फंस जाते हैं। उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है। उससे क्या होता है कि बाद में चुका देंगे, बाद में चुका देंगे, इस चीज के चलते लोग क्या करते हैं कि वो वो चीजें खरीद लेते हैं जो उनके बजट से बाहर होती है। Same goes with smart same goes with smartphones. आपने देखा होगा ऐसे लोग जो महीने का 20 से बाईस हजार कमाते हैं, हाथ में 70 से एक लाख, सत्तर हजार और एक लाख का फोन लेके घूम रहे हैं। कैसे लेके घूम रहे हैं? इसका मतलब उन्होंने कर्ज लिया हुआ है और वो हर महीने उसकी किश्तें चुका रहे हैं। उनका फोन जब तक बहुत पुराना हो जाएगा तब भी वो उस फोन के लिए किश्त चुका रहे होंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आईफोन की बात करता हूं। अभी लोकल मार्केट में बहुत चलन है लोगों का आईफोन लेने का। कोई भी इंसान हो अगर थोड़ा बहुत भी कमाता है, उसकी पहला ड्रीम यही है कि भाई मुझे आईफोन लेना है। उसका आईफोन का कोई काम नहीं है, ना तो वो प्रोफेशनल वीडियोस बनाता है, ना रील्स बनाता है, कुछ भी इस्तेमाल नहीं, सिर्फ कॉलिंग कर रहा है वो इंसान। ऐसे लोगों को मैं जानता हूं, वो कॉल करता है, व्हाट्सएप इस्तेमाल करता है, दैट्स इट। लेकिन चाहिए उसको आईफोन। वो कमाता है बाईस हजार रुपए, अब वो आईफोन ले लेता है। आज उसने आईफोन 15 खरीद लिया और वो उसकी किश्त 3 साल चुकाएगा या 2 साल चुकाएगा, तो जब तक वो उसकी किश्त चुका रहा होगा आईफोन 16 17 आ चुका होगा। लेकिन वो अभी भी उसी जाल में फंसा हुआ है कि आईफोन 15 की किश्तें चुका रहा है, जो कि अब फोन बहुत पुराना हो चुका है। आईफोन या ये सैमसंग गैलेक्सी की जो एस सीरीज आती है दोस्तों, ये उन लोगों के लिए है जो महीने का कम से कम 3 से 4 लाख या 5 लाख कमाते हैं। क्योंकि जो इंसान 4 लाख 5 लाख कमा रहा है वो 1 लाख का या 50,000 का 70,000 का फोन रख सकता है। एक इंसान जो 20-22 हजार कमा रहा है उसको 10,000 का 11,000 का फोन रखना चाहिए, उससे ज्यादा का फोन उसे नहीं रखना चाहिए। ये एक नॉर्मल नियम होता है, नहीं तो आप फिर कर्ज में डूब जाओगे। EMI वाला फोन खरीदने से बेटर एक सेकंड हैंड फोन खरीदना होता है। <laughs> वो कैसे? देखो, सेकंड हैंड फोन सस्ता आता है और आपको वही वैसा ही करता है, रिफर्बिश्ड भी खरीद सकते हो आप। तो मैं तो ये कहूंगा प्रीमियम फोन अगर खरीदना है तो सेकंड हैंड खरीदो, जैसे 1-2 जनरेशन पुराना, तो उसको आप अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। किन लोगों के लिए EMI पे लेना थोड़ा ठीक भी हो सकता है, उन लोगों के लिए जो उससे पैसा कमा रहे हो। जैसे आप अगर एक क्रिएटर हो, आपको वीडियो बनाने के लिए फ़ोन चाहिए और आपका ये प्लानिंग है कि आप इस साल इस फ़ोन को खरीद कर, 1 लाख के फ़ोन को खरीद कर कम से कम 10 से 11 लाख रुपए कमा लोगे, तब ये आपके लिए बढ़िया इन्वेस्टमेंट है। लेकिन अगर आप फ़ोन को रख, रख रहे हो, बस कॉलिंग और मैसेज के लिए इस्तेमाल कर रहे हो और EMI पे ले रहे हो, तो ये बहुत ही ख़राब इन्वेस्टमेंट है। मेरी नज़र में दोस्तों EMI पर फ़ोन लेना बहुत ही गलत है और आपको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.